गरियाबंद जिले में वन विभाग के नाक के तले ग्रामीण क्षेत्रों में वनों की कटाई जोरों पर है, लेकिन हड़कंप तब मचा जब एक ट्रैक्टर भारी भरकम इमारती लकड़ियां लेकर चोरी छुपे जा रहा था। एक व्यक्ति को रास्ते पर ही डीएफओ ने धर दबोचा। क्या है पूरा मामला, देखिए गरियाबंद से शेख इमरान की रिपोर्ट। गरियाबंद जिले के फिंगेश्वर वन परिक्षेत्र में लकड़ी से भरा ट्रैक्टर पकड़ा गया है। आपको बता दें कि फिंगेश्वर वन परिक्षेत्र के अंतर्गत आने वाले ग्राम लोहार सिंह के पास रोड में उस व्यक्ति पर बड़ी कार्रवाई हुई जब दौरे पर निकले वन मंडल अधिकारी राजेश पांडे ने रास्ते में रोककर ट्रैक्टर की छानबीन की तो देखा कि ट्रैक्टर के ट्रॉली में लकड़ियों के बड़े-बड़े गोले थे, जिसके बाद मौके पर मौजूद डीएफओ ने जब कड़ाई से ट्रैक्टर ड्राइवर से इन लकड़ियों से भरे ट्रैक्टर के बारे में पूछा तो बताया कि ट्रैक्टर रामजी साहू हिरवानी ब्रदर्स लोहार सिंह का है और बताया कि गोपाल राम लोहार सिंह का रहने वाला है, जो एक किसान है, जो अपने खेत के पांच पेड़ जिसमें साजा तेंदू जैसे पेड़ थे, जिसे कटवा कर किराए के ट्रैक्टर पर घर ले जा रहा था।
ये घर एक लकड़ी है घर के।
हाँ घर के लकड़ी कहाँ रहीस पेड़ कहाँ रहीस?
हाँ घरे में लाने हो। पेड़ खेत में रहिस।
अच्छा खेत के पट्टा है।
हाँ।
अच्छा लकड़ी कटवाए तो ओकर परमिशन वगैरह काकरो से ले आ रहे परमिट बनवाए रहे?
मोला मालूम नहीं रहिस गा इसने परमिट वर्मिट लगही ऐसे कह के।
के पेड़ है?
पाँच छह पेड़ है।
का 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 पेड़ है?
ये है तेंदू है बहड़ा है साजा है।
हम्म।
मौके पर वन मंडलाधिकारी राजेश पांडे ने कहा कि इसकी जांच की जाएगी कि लकड़ी जंगल की है या खेत की। अगर खेत की भी होगी तो पेड़ काटने के लिए कलेक्टर से अनुमति लेनी होती है। फिलहाल पेड़ काटने के लिए परमिशन कलेक्टर से लेनी पड़ती है और इनके पास कोई परमिशन नहीं है, इसलिए ट्रैक्टर सहित लकड़ी को जब्त किया जा रहा है।
ये जैसे अभी मैं जंगल जा रहा था तो रास्ते में मैंने देखा एक मकान के सामने ये ट्रैक्टर से अनलोडिंग हो रही है लकड़ी। तो मैंने देखा कि साजा, बहेड़ा, तेंदू इस तरह की प्रजातियां हैं। तो मैं रोका, मैंने पूछताछ की तो जो भी गाड़ी के साथ लोग आ रहे हैं उन्होंने बताया कि हम लोग अपने खेत से ला रहे हैं लकड़ी और खेत से भी ला रहे हैं। तो ये उसके कटाई की अनुमति जो कलेक्टर द्वारा दी जाती है वो प्रस्तुत नहीं कर पाया, तो उनके विरुद्ध जब्तीनामा की कार्रवाई की जा रही है। नहीं, पहले तो हम ये सत्यापन करें कि वास्तव में खेत की लकड़ी है कि नहीं है। ऐसा तो नहीं कि जंगल की लकड़ी हो जैसे खेत का वो बता रहे हो, और खेत की लकड़ी भी मिलती है तो भी हम राजस्व विभाग को ये केस देंगे।
बहरहाल आज भी बड़े पैमाने पर जिले से अवैध इमारती लकड़ियों की कटाई जंगल में हो रही है, जिसे रोकने में वन विभाग आज भी नाकाम है। आखिर लकड़ी के तस्करों को रोकने में वन विभाग क्यों नाकामयाब है, ये एक बड़ा सवाल है।
For more information, log on to www.glibs.in.